वीडियो में प्रेकेना, नॉट वरी हापी है। बताय जा रहा है कि इसके लिए लखीमपूर खीरी से हत्यारों ने टैक्सी विवुक कराई थी। हलांकि बॉडर पर सकती देख दोनों शाजाहापूर भाग गए थे। अब ऐसी खबर आ रही है कि दोनों हत्यारे कोट में सरेंडर करना चाते हैं। हत्यारे शेक अश्वाक हुसैन और पठान मोहिन दीन ने सोमवार सुबह करीब साड़े आठ बजे ठाकुर गंज के एक वकील को फोन कर अदालत में सरेंडर करने की बात कही। कमलेश के हत्यारों की कॉल से वकील के होश उड़ गए और उन्होंने ततकाल पुलिस अधिकारियों को इसकी सूचना दी। उसके बाद पुलिस उस नंबर को ट्रेस कर रही है। पुलिस की एक टीम लखीमपूर के पालिये पहुची। जहां पता चला कि वहां मोबाईल नंबर टेक्सी चालक का था। वह यूपे पुलिस की माने तो हत्यारे रविवार रात करीब बारा बजे टेक्सी से उतर कर शाजहापूर रेलवे स्टेशन जाते हुए दिखाई दिये थे। वहां उन्होंने काउंटर पर जाकर ट्रेनों के बारे में जानकारी भी ली। जिसके बाद स्टीएफ ने जिले के कई होटलो और मदर्सों के मुसाफिर खानों में छापे मारी की थी। फिलाल स्टीएफ की टीम ने शाजहापूर में डेरा जमा दिया है। पलिस को शक है कि संदिक दिशाजहापूर में कहीं छिपे हो सकते हैं या फिर इस रास्ते के जरिये कहीं और भागने की फिराक में हैं।